Most of the students having trouble in sign convention for optical instrument. ये आप लोगों की प्रॉब्लम नहीं है, ये 90% बच्चों की प्रॉब्लम होती है कि सर ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट के लिए फॉर्मूले जो हैं वो लॉन्ग टाइम ड्यूरेशन तक जो है हमें याद नहीं रहते हैं, या फॉर्मूले याद भी होते हैं तो उस कंडीशन में जो है क्वेश्चन रॉन्ग हो जाता है ड्यू टू साइन कन्वेंशन। ठीक है, तो मैं कोशिश करूंगा यहाँ पर कि आपको फॉर्मूले याद भी करा पाऊँ और आप जो है मिस्टेक भी ना करें किसमें, साइन कन्वेंशन में। तो आप देखें ध्यान से, सबसे पहले हमें कंपाउंड माइक्रोस्कोप या एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप पढ़ने से पहले हमें जो है सबसे पहले सिंपल माइक्रोस्कोप के बारे में इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। तो आप देखें इधर ध्यान से, सिंपल माइक्रोस्कोप से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। सिंपल माइक्रोस्कोप, अगर कोई भी एक ऑब्जेक्ट लिया जाए और इसको आप अनएडेड आई, नेक्ड आई से अगर इसको आप ऑब्जर्व कर रहे हैं तो ये आई पर जो एंगल फॉर्म कर रहा है वो एंगल अल्फा है, और इसी को अगर आप जो है वो किसी लेंस की हेल्प से ऑब्जर्व करते हैं तो उस कंडीशन में आपकी आईज पर जो एंगल का फॉर्मेशन हो रहा है वो बीटा है। ये मैंने पैरेलल रे बनाई है, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल रे जिस पॉइंट से पास हो रही है तो ये इसका फोकस पॉइंट होगा, ये बेटा इसका फोकस है। ठीक है, और जो ऑप्टिकल सेंटर से रे बनाई है वो मैंने स्ट्रेट बना दी है, दोनों रेज आगे तो कहीं भी आपके इंटरसेक्ट नहीं हो सकती है, पीछे बनाया तो इस जगह पर इसकी इमेज का फॉर्मेशन होगा। आप देखेंगे इमेज जो है वो इरेक्ट बन रही है, सीधा बन रहा है, ठीक है, वर्चुअल इमेज बन रहा है और लार्ज इन साइज, साइज में बड़ा बन रहा है। ठीक है, अब अगर मुझे जो है वो सिंपल इस लेंस के लिए जो है मैग्नीफाई पावर लिखनी है तो मैग्नीफाई पावर जो है मैं बीटा अपॉन अल्फा लिख सकता हूँ। ठीक है, आप देखें इधर ध्यान से, मैग्नीफाई पावर लिखा है यहाँ पर, visual angle with instrument, instrument की हेल्प से जो आप यहाँ पर एंगल बन रहा है, और visual angle for unaided eye, ये आपने यहाँ से, ये जो डिस्टेंस हम लेते हैं ये distance minimum distance of clear vision 25 centimetre है। ठीक है, तो ये आपने एंगल यहाँ पे बना दिया, ये मैक्सिमम आपका एंगल बनेगा जब डिस्टेंस कैसी होगी आपकी 25 सेंटीमीटर पर आप लेंगे तो। ठीक है, तो आप देखें ध्यान से, मैग्नीफाइंग पावर लिखना है तो आप लिखेंगे बीटा अपॉन अल्फा। सबसे पहले बीटा, यहीं से हमारा साइन कन्वेंशन स्टार्ट हो जाता है। आप देखें ध्यान से, हमेशा जब भी आपको जो है, अ, साइन लेना है तो डिस्टेंस हमेशा लेंस से मेजर करनी है। लाइट जो है वो राइट डायरेक्शन में ट्रेवल कर रही है, डिस्टेंस मेजर करने के लिए मुझे इसके अपोजिट आना पड़ा तो ये यू की वैल्यू नेगेटिव होगी। इसी तरीके से आप ऊपर वाले डायग्राम में देखेंगे तो ये लाइट की डायरेक्शन है और हम यहाँ पर ये आई है, इससे अगर डिस्टेंस मेजर करते हैं तो ये भी अपोजिट डायरेक्शन में, तो ये माइनस यू लिखा है मैंने। ठीक है, तो आप देखें ध्यान से, बीटा की वैल्यू लिखिए h upon minus U, alpha की वैल्यू लिखिए एच अपॉन माइनस डी, दोनों को आप सॉल्व करते हैं तो मैग्नीफाइंग पावर जो होती है एक सिंपल कॉन्वेक्स लेंस के लिए इसकी वैल्यू डी बाई यू के इक्वल होती है। अब दो कंडीशंस हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं। ठीक है, फर्स्ट कंडीशन देखें आप ध्यान से, मैंने लिखा है when the image is formed at infinity, इमेज का फॉर्मेशन जो है वो इन्फिनिटी पे हो रहा है, ये इमेज इन्फिनिटी पे बन रही है, तो आप सब जानते हैं कि इमेज इन्फिनिटी पे तभी बन पाती है जब ऑब्जेक्ट जो है वो फोकस पर आपका प्लेस्ड हो। ठीक है, तो हम बोल सकते हैं u की वैल्यू f के इक्वल होगी, तो उस कंडीशन में मैग्नीफाइंग पावर जो होगी वो आपकी d बाई एफ के इक्वल होगी। और इसी तरीके से सेकंड कंडीशन में लिखिए, if the image is at minimum distance of clear vision, image जो है वो 25 सेंटीमीटर पर अगर बन रही है, तो आप देखें यहाँ पर मैंने लेंस फॉर्मूला लिखा है। फोकल लेंथ की बात करें तो ये फोकल लेंथ है, लेंस के लिए फोकल लेंथ लिखेंगे तो ये लेंथ इस तरफ होगी। आप ध्यान रखें कॉन्वेक्स लेंस के लिए फोकल लेंथ, ये सेकेंडरी फोकस होता है इसका, और ये हमेशा पॉजिटिव बनाना है। ठीक है, v की बात करें, v जो है वो इमेज यहाँ पे बन रही है। ठीक है, ये डिस्टेंस माइनस डी लिखना है आपको, क्योंकि लाइट के अपोजिट डायरेक्शन में चल रहे हैं, लाइट जो है राइट डायरेक्शन में है, हम इसके अपोजिट चल रहे हैं, तो माइनस डी लिखना है। यू की वैल्यू ऑलवेज नेगेटिव ही लेनी है आपको, क्योंकि यू आप यहाँ बनाएंगे, लाइट जो है वो ऑब्जेक्ट से स्टार्ट होती है, हम लेंस से डिस्टेंस लिख रहे हैं, तो you always negative आपको यूज में लेना है। तो v की वैल्यू लिखिए माइनस डी और u की वैल्यू माइनस यू, तो उस कंडीशन में मैग्नीफाइंग पावर की वैल्यू जो मुझे मिलती है वो one plus D by F के इक्वल होती है। दोनों को एक बार रिपीट कर दूं, इमेज जो है वो इन्फिनिटी पे अगर फॉर्म हो रही है तो उस कंडीशन में आप यहाँ पर मैग्नीफाइंग पावर लिखेंगे डी बाई एफ, और इमेज का formation minimum distance of clear vision पर होता है तो उस कंडीशन में मैग्नीफाइंग पावर की वैल्यू लिखेंगे आप लोग one plus D by F. ठीक है, अब देखिए ध्यान से, इन्हीं कॉन्सेप्ट को लेकर हम यहाँ पर जो है कंपाउंड माइक्रोस्कोप की बात करने वाले हैं। आप देखें ये मैंने कंपाउंड माइक्रोस्कोप बनाया, जो ऑब्जेक्ट के पास में लेंस है इसे हम ऑब्जेक्टिव लेंस बोलते हैं। ठीक है, और जो आईज के पास है इसको हम आई पीस बोलते हैं। सबसे पहले ऑब्जेक्टिव लेंस के बारे में इंफॉर्मेशन आपको देता हूं मैं थोड़ा। आप देखें इसका अपर्चर जो है वो आपका यहाँ पर लो है, कम इसका अपर्चर रखा जाता है। रीज़न ये है कि जब हम कंपाउंड माइक्रोस्कोप से किसी भी ऑब्जेक्ट को आप यहाँ पर जो ऑब्जर्व करते हैं तो ऑब्जेक्ट जो है वो लेंस के पास में होता है, तो already number of light rays जो है वो आपकी हाई होती हैं। लाइट रेज अगर ज़्यादा हैं तो उस कंडीशन में अपर्चर हाई रखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम बोल सकते हैं intensity of image is directly proportional to size of aperture. ठीक है, तो आपको पता है कि जितना बड़ा अपर्चर होगा उतनी ही इमेज जो है वो आपकी इंटेंस बनेगी। यहाँ पर इसकी इंटेंसिटी हाई होगी। ऑलरेडी ऑब्जेक्ट अगर पास में है तो यहाँ पर ज़्यादा रेज आ रही हैं, तो आपको इसका अपर्चर बड़ा रखने की ज़रूरत नहीं होती है। क्लियर है? सेकंड, आप देखेंगे ध्यान से तो ये ऑब्जेक्ट की जो है वो रियल इमेज का फॉर्मेशन कर रहा है, और अगर ये इमेज रियल बनानी है आपको, साइज में लार्ज बनानी है, तो उस कंडीशन में ये जो ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट जो है वो आपका फोकस एफ और टू एफ के बीच में कहीं होना चाहिए, तो उस कंडीशन में इसकी इमेज जो है वो लार्ज बनेगी।
ठीक है, तो आप देखें ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए जो है ये फोकस पॉइंट जो है वो ऑब्जेक्ट से पहले आना चाहिए, इसका मतलब ये इसकी फोकल लेंथ भी जो है वो मिनिमम रखी जाती है। ठीक है, अगर आपको पता है ऑब्जेक्ट जो है वो ऑलरेडी बहुत पास है किसके, ऑब्जेक्टिव लेंस के, इसकी फोकल लेंथ जो है इससे भी कम होनी चाहिए, तो हम ये बोल सकते हैं ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए जो है वो अपर्चर और फोकल लेंथ दोनों लो है। आई पीस की बात करें तो उस कंडीशन में इसका अपर्चर हाई है और इसके लिए जो है फोकल लेंथ जो है वो भी ज़्यादा होती है। क्लियर है? अब देखें इधर ध्यान से, सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको जो है साइन कन्वेंशन ही बता रहा हूँ। ये ऑब्जेक्ट है, ये पैरेलल रे इंसिडेंट हुई, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है, तो उस कंडीशन में ये जिस पॉइंट से पास होगी ये पॉइंट इसका फोकस होगा। ठीक है, ये मैंने यहाँ पर ऑप्टिकल सेंटर से पास कर दिया तो इसको हम डायरेक्ट बना सकते हैं, स्ट्रेट ये ऐसे मूव करेगी, इस जगह पर इसकी इमेज फॉर्म हुई। ठीक है, ये जो इमेज है वो आई पीस के लिए ऑब्जेक्ट बनेगा, यहाँ से रे ऑप्टिकल सेंटर से पास की तो आपको स्ट्रेट बनानी है और प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल रे तो ये यहाँ पे ये इसका फोकस पॉइंट होगा। ठीक है, आप देखें इधर ध्यान से, अब मैं इनके साइन कन्वेंशन आपको बताता हूँ। सबसे पहले ये डिस्टेंस, तो आपको पता है लाइट जो है वो राइट डायरेक्शन में मूव कर रही है, हम अपोजिट चल रहे हैं, तो ये डिस्टेंस u जो है वो ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए नेगेटिव होना चाहिए। इसकी इमेज का फॉर्मेशन इस पॉइंट पर हुआ, ये आपका we not है और we not light की डायरेक्शन में हम लेंगे पॉजिटिव। इस लेंस के लिए ये ऑब्जेक्ट है, इसकी आप डिस्टेंस लिखेंगे लेंस से, तो लाइट के अपोजिट डायरेक्शन, तो ये माइनस यू ई होगा और इसके लिए इमेज यहाँ बन रही है तो ये भी आप इस डायरेक्शन में चलेंगे तो उस कंडीशन में ये वैल्यू भी आपको नेगेटिव में मिलेगी, तो ये वी ई की वैल्यू नेगेटिव होगी। ठीक है, फोकल लेंथ दोनों के लिए पॉजिटिव है, देखें इधर ध्यान से, ये फोकल लेंथ होगी यहाँ से यहाँ तक, ये आपके ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए जो है वो फोकल लेंथ है और ये जो है वो आई पीस के लिए जो है वो फोकल लेंथ है। ठीक है, दोनों वैल्यूज जो है वो पॉजिटिव होगी। तो साइन कन्वेंशन एक बार फिर से मैं आपको रिपीट कर दूं, दोनों लेंस के लिए, ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए और आपके आई पीस के लिए, दोनों के लिए फोकल लेंथ जो है वो पॉजिटिव में होती है। ठीक है, यू दोनों के लिए नेगेटिव में होता है, इसके लिए भी आप यू लेंगे तो नेगेटिव में, इसके लिए भी यू लेंगे तो आप नेगेटिव में। हाँ, वी की अगर बात करें तो वी जो है वो ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए पॉजिटिव और जो आपका आई पीस है उसके लिए वी की वैल्यू जो है वो नेगेटिव होती है। अब देखें इधर ध्यान से, हम जब कंपाउंड माइक्रोस्कोप का मैग्निफिकेशन लिखते हैं तो यहाँ पर दो लेंसेज आपको दिखाई दे रहे हैं। तो कंपाउंड माइक्रोस्कोप के जो है मैग्नीफाई पावर आपको लिखनी है तो हम बोल सकते हैं linear magnification of objective lens, उसको आपको मल्टीप्लाई करना है angular magnification of eyepiece, ऐसे लिख देते हैं इसको। देखें ध्यान से, मैग्नीफाई पावर जो है वो linear magnification of objective lens into Angular magnification of eye piece, इन दोनों को मल्टीप्लाई करने से कंपाउंड माइक्रोस्कोप की मैग्नीफाइंग पावर कैलकुलेट हो जाती है। अब देखें ध्यान से, सबसे पहले लीनियर मैग्नीफिकेशन हमने लेंस के लिए सीखा हुआ है। लीनियर मैग्नीफिकेशन के ये फॉर्मूले हैं। हाइट आपको गिवन है तो height of image upon height of object, v given है तो v by you, आपको f और u given है तो f upon f plus u, और आपको v given है तो आप लिख सकते हैं f minus v upon f के इक्वल। ये आपका लीनियर मैग्नीफिकेशन है, ये हमें ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए यूज में लेना है। और angular magnification of eye piece वो मैं आपको बता चुका हूँ। अभी मैंने सिंपल माइक्रोस्कोप में आपको बताया कि इमेज का फॉर्मेशन अगर जो है वो इन्फिनिटी पर हो रहा है तो उस कंडीशन में आप मैग्नीफिकेशन डी बाई एफ लेते हैं, और इमेज का फॉर्मेशन जो है वो आपका minimum distance of clear vision पर हो रहा है तो उस कंडीशन में मैग्नीफिकेशन जो है वो हम one plus D by F के इक्वल लेते हैं। ठीक है, तो आप देखें ध्यान से फर्स्ट कंडीशन बेटा मैंने लिखा when the image is formed at infinity, infinity पर इमेज का फॉर्मेशन हो रहा है तो आपको सबसे पहले लिखना चाहिए मैग्नीफिकेशन ऑफ ऑब्जेक्टिव लेंस। तो जैसा डाटा गिवन है इनमें से आपको कोई सा भी फॉर्मूला आप लगा सकते हैं। ये फॉर्मूला मैंने यहाँ पर लिख दिया है, ये फॉर्मूला यहाँ लिख दिया है। ठीक है, और इमेज का फॉर्मेशन अगर इन्फिनिटी पर हो रहा है तो पीछे आपको लिखना है डी बाई एफ ई के इक्वल। ठीक है, हाँ, आपको अगर you given होता और एफ गिवन होता तो आप ये वाला फॉर्मूला भी यूज में ले सकते थे आगे, और आप ये वाला फॉर्मूला भी यूज में ले सकते थे। ठीक है, इस कंडीशन में अगर आपको ट्यूब की लेंथ मेजर करनी है तो आपको पता है ये आपकी वी नॉट है और यहाँ से यहाँ तक हम लिखते हैं यू ई, और हमें पता है यू ई किसके इक्वल है। जब इन्फिनिटी में इमेज का फॉर्मेशन करना है तो यू ई एफ ई के इक्वल है, तो उस कंडीशन में हम जो लेंथ लिखते हैं ट्यूब की लेंथ, दोनों लेंस के बीच में डिस्टेंस वो लिखते हैं L equals to V naught plus F E के इक्वल, या ये यू ई है ये। ठीक है, अब ध्यान दें आप, जब भी आपको ट्यूब की लेंथ मेजर करनी है उसमें किसी तरह का साइन कन्वेंशन यूज में नहीं लेना है, वो सिर्फ डिस्टेंस है, तो आपको यहाँ पर जो वैल्यूज हैं उसका ओनली मैग्नीट्यूड यूज में लेना है। तो लेंथ मेजर करने के लिए साइन कन्वेंशन नहीं, दोनों को डायरेक्ट आपको ऐड करना है। यू ई की वैल्यू एफ ई के इक्वल होगी तो उस कंडीशन में लेंथ होगी V naught plus F E के इक्वल। ठीक है, सेकंड कंडीशन में लिखिए if the image is at minimum distance of clear vision. फिर से रिपीटेशन है बेटा, इनमें से लीनियर मैग्निफिकेशन का कोई सा भी फॉर्मूला आगे लिख सकते हो आप, और पीछे लिखा हुआ है angular magnification of eye piece. जब image minimum distance of clear vision पर बनती है तो हमें पता है यहाँ पर जो है इसका मैग्निफिकेशन जो होता है one plus D by F E के इक्वल होगा, तो ये आपने लिख दिया। इन दोनों फॉर्मूलों को आप ध्यान से देखेंगे तो साइन कन्वेंशन की अगर बात करें तो sign convention D F E, इनका किसी का साइन कन्वेंशन नहीं लेना। वी नॉट आपको पता है पॉजिटिव होता है, इसका साइन कन्वेंशन नहीं लेना। आपको इन दोनों फॉर्मूलों में जो है वो यू का साइन कन्वेंशन यूज में लेना है।
कभी कभी क्या होता है, बुक्स में आपको ये फॉर्मूला भी मिल सकता है, दोनों मैग्निफिकेशन नेगेटिव में लिख दिए जाते हैं। जब नेगेटिव में मैग्निफिकेशन लिखे होते हैं तो उस कंडीशन में तो आपको किसी का भी साइन कन्वेंशन यूज में लेना ही नहीं है, क्योंकि आपको पता है कंपाउंड माइक्रोस्कोप से जो फाइनल इमेज बन रही है इसका मैग्निफिकेशन ऑब्जेक्ट के कंपेयर में ये जो इमेज का फॉर्मेशन हो रहा है ये आपका इन्वर्टेड है, तो मैग्निफिकेशन नेगेटिव में आना चाहिए। ठीक है, तो अगर नेगेटिव ऑलरेडी लगा हुआ है तो उस कंडीशन में किसी तरह का साइन कन्वेंशन यूज में नहीं लेते हैं। पर मैंने आपको जो यहाँ पर ट्रिक समझाई है उसमें मैंने लीनियर मैग्निफिकेशन ऑब्जेक्टिव लेंस और एंगुलर मैग्निफिकेशन ऑफ आई पीस लिखा है, तो नेगेटिव साइन कहीं नहीं आया है। ठीक है, तो जब भी आप क्वेश्चन करते टाइम ध्यान रखें कि जब भी आपको मैग्निफिकेशन देना है तो नेगेटिव में आना चाहिए, और नेगेटिव में तब आ जाएगा जब आप यहाँ पर you not की वैल्यू नेगेटिव में पुट करेंगे। ठीक है, तो यह आंसर आपको नेगेटिव में मिलेगा, बाकी किसी का साइन कन्वेंशन आपको यहाँ पर नेगेटिव नहीं लेना है। सेकंड, अगर किसी क्वेश्चन में आपसे बोला जाए कि आपको मैग्निफिकेशन की वैल्यू गिवन हो, इनमें से कोई डाटा आपसे पूछा गया है, तो उस कंडीशन में जब मैग्निफिकेशन लिखा जाता है तो मैग्निफिकेशन आपको नेगेटिव में लिखना है। क्लियर है? मैग्निफिकेशन फाइंड आउट करना है तो you not की वैल्यू नेगेटिव लिखनी है, और आपको कोई दूसरी क्वांटिटी अगर फाइंड आउट करनी है तो उस कंडीशन में मैग्निफिकेशन की वैल्यू जो है वो आपको नेगेटिव में लेनी चाहिए। क्लियर है बात सभी को? ठीक है, हाँ, यू ही तो अगर गिवन है तो उसको नेगेटिव में लेना ही है, पर मैग्निफिकेशन भी नेगेटिव में लेना है आपको। क्लियर है? अब आगे बढ़ते हैं। इसकी अगर ट्यूब की लेंथ लिखनी हो तो ट्यूब की लेंथ अगेन मैं आपको बोल रहा हूँ ओनली मैग्नीट्यूड, तो मैग्नीट्यूड लिखना है तो आप लिखेंगे वी नॉट और यहाँ पर जो है यू ई दोनों को ऐड कर देंगे। ओनली इसका मैग्नीट्यूड लेना है, किसी तरह का साइन कन्वेंशन आपको यूज में नहीं लेना है। एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ, ठीक है, आपको दोनों केस को एक साथ डिस्कस करते हैं। सबसे पहले आगे तो आपको जो है linear magnification of objective lens लिखना है, तो आप V naught upon U naught ले सकते हैं। आप यहाँ पर जो है F naught upon F naught plus U naught लिख सकते हैं, या फिर आप F naught minus V naught upon F naught लिख सकते हैं। इनमें से जो भी आपको मैग्निफिकेशन गिवन है, डाटा गिवन है, वो वाली आप वैल्यूज ले सकते हैं। और पीछे आपको क्या करना है, angular magnification of eyepiece लिखना है। तो इन्फिनिटी पे अगर इमेज बनानी है तो आप लिखेंगे डी बाई एफ ई, और अगर आपको minimum distance of clear vision पर इमेज का फॉर्मेशन करना है तो उस कंडीशन में लिखेंगे one plus D by F E. Tube की लेंथ मेजर करने के लिए आपको किसी तरह का साइन कन्वेंशन नहीं लगाना है। हाँ, जब आप न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे और मैग्नीफाइंग पावर कैलकुलेट करना है तो आपको जो है you not की वैल्यू नेगेटिव में पुट करनी है, बाकी किसी का कोई साइन कन्वेंशन नहीं है। आपको अगर कोई अदर डाटा फाइंड आउट करना है, मैग्निफिकेशन गिवन है, तो मैग्निफिकेशन और you not दोनों को आपको नेगेटिव में लेना है, तो आपको कोई अदर डाटा यहाँ पर फाइंड आउट कर सकते हैं। क्लियर है? चलें अब ध्यान देते हैं, हम यहाँ पर टेलीस्कोप की बात करते हैं। ये टेलीस्कोप है इनफाइनाइट से रेज, ये पैरेलल रेज हमने बनाई, तो पैरेलल रेज जिस पॉइंट पर कन्वर्ज होती हैं ये फोकस पॉइंट होता है।
तो ये इस ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए फोकस है, ये इसे मैंने लिख दिया एफ नॉट, और लाइट की डायरेक्शन में हम यहाँ पर डिस्टेंस बता रहे हैं, तो ये पॉजिटिव मैंने पहले भी बोल दिया आपको, कॉन्वेक्स लेंस के लिए वैल्यूज जो हैं ये पॉजिटिव होती हैं। फिर आप ध्यान दें ये जो यहाँ पर इमेज बन रही है वो आई पीस के लिए जो है वो ऑब्जेक्ट बनेगी, ये आई पीस है, ये ऑब्जेक्टिव लेंस है, ठीक है। तो यहाँ पर ये रेज इस तरीके से इस पॉइंट पर आपका ये इसका फोकस पॉइंट होगा, ठीक है। और ये भी किस में आएगा, ये भी आपका पॉजिटिव में होगा लाइट की डायरेक्शन में, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे तो ऑब्जेक्टिव लेंस का अपर्चर हाई है, रीज़न ये है कि ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पर है, तो यहाँ पर हम जो है शार्प इमेज का फॉर्मेशन करने के लिए, इंटेंसिटी हाई रखने के लिए इमेज की, यहाँ पर इसका अपर्चर हाई लेते हैं, ठीक है। अब देखें इधर ध्यान से, अगर आपको जो है यहाँ पर, अ, टेलीस्कोप के लिए जो है वो मैग्निफिकेशन लिखना है तो मैग्निफिकेशन हम लिखते हैं यहाँ पर, देखें इधर मैग्निफिकेशन लिखा है visual angle with instrument, instrument की हेल्प से जो एंगल बन रहा है, और visual angle for unaided eye. तो आप देखें ध्यान से, अगर आप इसको डायरेक्ट देख रहे होते तो आपकी आईज पर जो एंगल बनता वो बनता ये अल्फा, ये एंगल अल्फा है तो ये वाला एंगल भी अल्फा होगा। इसकी हाइट मैं मान लेता हूँ ये एच डैश है, और आप जब आप इसको लेंस की हेल्प से देख रहे हैं तो ये एंगल जो बन रहा है ये एंगल है बीटा, ठीक है। तो आप देखें यहाँ पर अगर मुझे जो है मैग्निफिकेशन लिखना है तो हम लिखेंगे यहाँ पर beta upon alpha, beta upon alpha की वैल्यू लिखते हैं। आप देखें ध्यान से, सबसे पहले बीटा लिखते हैं तो ये एच डैश, और यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस लिखता हूँ, ये डिस्टेंस, तो ये जो डिस्टेंस होगी ये आपकी माइनस में लेना है क्योंकि लाइट जो है वो राइट डायरेक्शन में ट्रेवल कर रही है, तो इसको लिखूंगा माइनस यू ई के इक्वल, ठीक है। तो बीटा की वैल्यू लिखी है मैंने H dash upon minus U E, ये बीटा की वैल्यू है, और मुझे अल्फा की वैल्यू लिखनी है, ये अल्फा है, इसमें भी मैं एच डैश यहाँ पर यूज़ में ले सकता हूँ, तो ये एच डैश और यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस अगर मैं लिखता हूँ ये डिस्टेंस, तो बेटा ये डिस्टेंस एक्चुअल में वी नॉट है, पर हमें पता है वी नॉट जो है वो किसके इक्वल होगी, एफ नॉट के इक्वल, क्योंकि जब इन्फिनिटी से रेज आती हैं, मतलब पैरेलल रेज होती हैं, ये पैरेलल रे कहाँ पर कन्वर्ज होती हैं, फोकस पर, तो ये वी नॉट की वैल्यू एफ नॉट के इक्वल हो जाएगी, ठीक है। इस डिस्टेंस की अगर बात करें, यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस मैंने लिख दी है, माइनस यू ई यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। अब देखें आप ध्यान से, हमें जो यहाँ पर मैग्नीफाइंग पावर मिलती है वो मैग्नीफाइंग पावर की value minus F naught upon U E यहाँ से मुझे आंसर मिल रहा है, ठीक है। यहाँ भी हम वही दो कंडीशन यूज में लेते हैं। फर्स्ट कंडीशन, इमेज का फॉर्मेशन जो है वो इन्फिनिटी पर हो रहा है, ये जो फाइनल इमेज है ये इन्फिनिटी पर अगर बन रही है तो आपको पता है इन्फिनिटी पर इमेज तभी बन सकती है जब ये ऑब्जेक्ट फोकस पर हो, ठीक है। इसका मतलब ये जो डिस्टेंस मैंने बनाई है यहाँ से यहाँ तक ये डिस्टेंस, यू ई ये इसके फोकस के इक्वल होनी चाहिए। तो ये फोकस के इक्वल होगी तो उस कंडीशन में यू ई की वैल्यू आप पुट करेंगे तो आपको मिलेगा minus F naught upon F E के इक्वल। तो उस कंडीशन में ये मैग्नीफाइंग पावर की वैल्यू हो जाएगी। ठीक है, ट्यूब की लेंथ आपको लिखनी है तो ट्यूब की लेंथ अगेन हम बोल सकते हैं यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस ये वाली, ये डिस्टेंस है आपकी एफ नॉट और एक डिस्टेंस ये वाली। ठीक है, इमेज इन्फिनिटी पे बन रही है तो आपको पता है ये ऑब्जेक्ट फोकस पे रखा हुआ है तो ये आपका एफ ई के इक्वल है। तो ट्यूब की लेंथ जो बनेगी वो मिलेगी आपको F naught plus F E. फिर से बोल रहा हूँ, जब भी आपको ट्यूब की लेंथ लिखनी है तो उस कंडीशन में साइन कन्वेंशन को यूज में लेना, ओनली आपको मैग्नीट्यूड पुट करना होता है। क्लियर है? चलें second condition, if the image is at minimum distance of clear vision. Final image जो है वो आपको minimum distance of clear vision पे बनानी है। तो उस कंडीशन में आप देखें ध्यान से, सबसे पहले ये लेंस फॉर्मूला है। ठीक है, एफ ई की वैल्यू आपको पॉजिटिव लेनी है, वी ई की वैल्यू आपको माइनस डी लिखना है क्योंकि इमेज का फॉर्मेशन आपको कहाँ बनाना है, डी डिस्टेंस पर, और ये डिस्टेंस मैं यहाँ से इधर बनाऊंगा तो ये नेगेटिव में होगा तो मैंने इसको लिखा माइनस डी, और you always negative होता है तो ये भी आप नेगेटिव में लिखेंगे तो उस कंडीशन में ये वैल्यू आप नेगेटिव में लिख दिया, ये भी आप नेगेटिव में लिखेंगे तो आपको जो है वन अपॉन यू ई की वैल्यू मिलती है one upon F E plus one plus F E upon D के इक्वल। ठीक है, अब आप ये वैल्यू यहाँ पर अगर पुट करते हैं तो उस कंडीशन में मैग्नीफाई पावर की वैल्यू होती है minus F naught upon F E और ब्रैकेट में लिखा हुआ है one plus F E upon D. जब आप कंपाउंड माइक्रोस्कोप की बात करें तो वहां पर ये आंसर उल्टा था, यहाँ लिखा हुआ था आपका डी अपॉन एफ ई, यहाँ पर है आपका एफ ई अपॉन डी के इक्वल। ठीक है, अब देखें इधर ध्यान से, इस बार भी अगर ट्यूब की लेंथ लिखनी है आपको तो ट्यूब की लेंथ लिख सकते हैं, ये डिस्टेंस यहाँ से यहाँ तक, ये डिस्टेंस हो गई आपकी एफ नॉट के इक्वल, और ये डिस्टेंस यहाँ से यहाँ तक ये किसके इक्वल है, यू ई के इक्वल है। फिर से आपको ओनली मैग्नीट्यूड लिखना है तो आप लिख सकते हैं F naught plus U E के इक्वल। ठीक है, यहाँ पर आप देखेंगे इन दोनों फॉर्मूलों में तो साइन कन्वेंशन का कोई रोल नहीं है। आप जब ये वाला फॉर्मूला यूज में लेते हैं तो दोनों फोकल लेंथ पॉजिटिव है, तो आप डायरेक्ट जो है इनमें बस डाटा पुट करना है आपको। और जब आप इस वाले फॉर्मूले की बात करते हैं तो ये दोनों पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव है, इसका साइन आप लेते नहीं है। इसका मतलब जब भी आप टेलीस्कोप की बात करते हैं तो टेलीस्कोप के लिए साइन कन्वेंशन आपको यूज में लेना ही नहीं है। ऑलरेडी जो फॉर्मूले में माइनस है वो आपको यूज में लेना है, और जो आपको फाइनल मैग्निफिकेशन मिलेगा या टोटल मैग्निफिकेशन मिलेगा उसकी वैल्यू हमेशा नेगेटिव में आएगी। ठीक है, किसी क्वेश्चन में आपको मैग्निफिकेशन गिवन है और कोई अदर डाटा फाइंड आउट करना है तो वो मैग्निफिकेशन आपको नेगेटिव में लिखना चाहिए।
क्लियर है? एक बार फिर से रिपीट कर दूं, इन्फिनिटी पर अगर आपको इमेज फॉर्मेशन करना है, ठीक है, तो उस कंडीशन में आप सिंपल एक फॉर्मूला दे सकते हैं टेलीस्कोप के लिए, वो फॉर्मूला है minus F naught upon F E के इक्वल। और अगर आपको जो है minimum distance of clear vision पर इमेज का फॉर्मेशन करना है तो उस कंडीशन में फॉर्मूला जो होगा वो फॉर्मूला होगा आपका minus F naught upon F E यहाँ भी होगा और ब्रैकेट में लिखा होगा one plus F E upon D के इक्वल। जब भी आप ट्यूब की लेंथ फाइंड आउट करें तो उस कंडीशन में जो है वो किसी तरह का साइन कन्वेंशन आप यूज में ना लें। जब आप इन दोनों फॉर्मूलों को यूज में लेते हैं तो भी आपको किसी भी साइन कन्वेंशन को यूज में लेने की जरूरत नहीं है, ऑलरेडी फॉर्मूले में एक माइनस का साइन यहाँ पर ऑलरेडी लगा हुआ है। क्लियर है बात? ओके बेटा।